डेट आज 1 दिसंबर 2021। ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है high court and supreme court जजेस salaries and condition of service amendment bill 2021। ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट ने ये बिल अभी पार्लियामेंट में पेश किया है। जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस होते हैं उनकी सैलरी और पेंशन की कंडीशन को चेंज करने के लिए। इससे पहले 2009 का एक बिल था, उसमें डिफाइन किया था कि जजेस के रिटायर होने के बाद उसे पेंशन जो मिलेगी वो कितनी होनी चाहिए और कब से डिसाइड होगी। और जजेस की डेथ हो जाए, अगर मान लो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के जज की डेथ हो जाए तो उसके फैमिली मेंबर को पेंशन दी जाती है, जैसे उसकी पत्नी हो, वाइफ हो, या अगर वाइफ जज है तो पति को दी जाए पेंशन। तो इस तरह से जो बेनिफिट दिए जाते हैं, फायदे, उसके लिए एक कंडीशन थी। इसके अकॉर्डिंग 2009 के जो बिल के अकॉर्डिंग अगर कोई जज रिटायर होता है सुप्रीम कोर्ट का या हाई कोर्ट का, तो उसके सर्टेन पेंशन डिफाइन की जाती थी 80 ईयर के कंप्लीट होने के बाद या 85, 90, 95 या 100 ईयर होने के बाद। ये जो भी केस में, यानी कि वो मान लो पेंशन डिसाइड करना हो तो ये डिसाइड करते थे। इस बिल में क्लैरिटी नहीं थी सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जजेस की पेंशन की जो एडिशनल बेनिफिट दिए जाते हैं ना एक सर्टेन एज पूरा होने के बाद। देखो जब उसकी एज 80 या 90, 95, 100 ईयर पूरे हो जाते हैं कंप्लीट, तो उसे और ज़्यादा पेंशन बढ़ा दी जाती है, एडिशनल बेनिफिट दिए जाते हैं। तो इसमें ये डिफाइन नहीं थे, क्लैरिटी नहीं थी अच्छे से कि किस टाइम पे डिफाइन हो। तो हाई कोर्ट है गुवाहाटी का, असम में, असम का गुवाहाटी हाई कोर्ट और मध्य मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट कि इनका कैलकुलेशन का डे है जो वो फर्स्ट डे जब ये सर्टेन एज में इंटर करते हैं, जैसे 80 साल में इंटर किए या 85 में या 90 ईयर में इंटर किए, तो ये फर्स्ट डे कब से काउंट हो, क्योंकि अभी तक क्या है ये था कि ये फर्स्ट डे काउंट होगा। जैसे मान लो अभी इन ये मान लो इस 80 ईयर का कंप्लीट हुआ वो इस दिसंबर के महीने में, और मान लो दिसंबर के महीने में भी 24 दिसंबर से वो 80 साल का पूरा हो गया। अब उसकी पेंशन की एडिशनल जो बेनिफिट दिए जाते हैं और बेनिफिट और फायदे जो दिए जाते हैं वो काउंट होंगे। 24 दिसंबर है, दिसंबर का महीना है, तो दिसंबर के महीने की पहली तारीख से यानी कि 1 दिसंबर से स्टार्ट होंगे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट यानी कि ये जो हाई कोर्ट है, गुवाहाटी हाई कोर्ट और मध्य प्रदेश हाई कोर्ट, इसने ये कहा कि भाई साहब फर्स्ट डे ये काउंट होना चाहिए, तब वो इंटर करते हैं अपनी एज में, जैसे 80 साल में इंटर किए 24 दिसंबर को, तो 24 दिसंबर से ही फर्स्ट डे काउंट होना चाहिए, तब से उन्हें एडिशनल बेनिफिट दिए जाने चाहिए। तो इसके लिए ये क्लैरिफाई करने के लिए हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जज की, की जो प्रोविजन है पेंशन की, इनको ही क्लैरिफाई करने के लिए गवर्नमेंट ये बिल लेके आ रही है, इनमें अमेंडमेंट करेगी, संशोधन करेगी इन रूल्स में। नेक्स्ट टॉपिक है 6 lakh Indians renounce citizenship, prelims और जीएस पेपर 2 के लिए इंपॉर्टेंट है। 6 लाख लोगों ने पिछले सालों में ये अपनी भारत की जो नागरिकता है citizenship, उसको रिनाउंस्ड कर दिया है। रिनाउंस का मतलब है गिव अप, यानी कि त्याग देना, छोड़ देना। भारत की नागरिकता छोड़ के किसी और देश की नागरिकता ले लिया उन्होंने। ये छह लाख से ज्यादा इंडियन है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के डेटा के अकॉर्डिंग। ये गृह मंत्रालय ने लोकसभा में ये इंफॉर्मेशन दी है पार्लियामेंट में। जो नंबर ऑफ इंडियन है जिन्होंने citizenship छोड़ी है वो ईयर वाइज नंबर देखें हम 2017 में देखो एक लाख तैंतीस हजार फोर्टी नाइन। ये सारा डेटा कोई याद करने की हमें जरूरत है नहीं, इस न्यूज में सिर्फ हमें ये पता होना चाहिए। देखो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने ये रीजन भी नहीं बताया कारण कि किस वजह से लोगों ने नागरिक नागरिकता छोड़ी है, citizenship छोड़ी है। ये सिर्फ इतना आपको याद रखना है कि 2018 में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने citizenship को कैसे रिनाउंस किया जाए, कैसे छोड़ा जाए, उसके लिए रीजन और क्वालिफिकेशन ये तय की थी, एक नया फॉर्म रिवाइज किया था। उसके अकॉर्डिंग 60 दिन के अंदर, ये अपर लिमिट है 60 दिन, 60 दिन के अंदर कोई अपनी citizenship भारत की नागरिकता छोड़ सकता है, गिव अप कर सकता है। तो ये मैक्सिमम डे आपको याद होने चाहिए कि मैक्सिमम कितने डे हैं, कि जैसे किसी ने अभी ऑनलाइन ऑनलाइन डॉक्यूमेंट अपलोड किए, ऑनलाइन अपलोड करेंगे भाई साहब मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की साइट पे, अगर किसी को नागरिकता त्यागनी है, छोड़नी है, तो 60 डेज है अपर लिमिट, उसके अंदर उसकी नागरिकता रद्द कर दी जाएगी। Global wealth migration review report एक 2019 की, इसके अकॉर्डिंग 2019 में इंडिया से 7000 हाई नेट वर्थ इंडिविजुअल ने अपनी नागरिकता छोड़ दी थी हमारे भारत की। और ये हाई नेट वर्थ इंडिविजुअल किन्हें बोलते हैं? देखो ये होते हैं जिनकी इनकम, लिक्विड इनकम की बात कर रहे हैं हम, लिक्विड का मतलब जिनके पास असेट है, लिक्विड असेट का मतलब पैसे हैं, कैपिटल है, भारत के मनी है, रुपीज है बैंक में या उसके पास डॉलर वन मिलियन से ज्यादा, या तो एक मिलियन डॉलर हो या एक मिलियन डॉलर से ज्यादा हो। एक मिलियन में दस लाख होते हैं तो दस लाख डॉलर यानी कि दस लाख डॉलर होने चाहिए उसके पास। अगर हम रुपीज में काउंट करें तो एक डॉलर लगभग पिछहत्तर रुपए के बराबर चल रहा है, तो उसे पिछहत्तर से बराबर कर देंगे तो लगभग सात, साढ़े सात करोड़, सात से साढ़े सात करोड़ रुपीज होने चाहिए उसके पास। उसे बोलते हैं high net worth individual. India ऐसे हाई नेट वर्थ इंडिविजुअल जिन्होंने ऐसी नागरिकता छोड़ी है ऐसे इंडिविजुअल ने, उसमें सेकंड है पूरे वर्ल्ड में। चाइना के सबसे ज्यादा लोग हैं ऐसे हाई नेट वर्थ इंडिविजुअल जिन्होंने चाइना की नागरिकता छोड़ी है, सेकंड नंबर पे इंडिया आता है। गवर्नमेंट ने यह भी ऐड किया है कि बहुत सारे ऐसे फॉरेनर भी हैं, विदेशी हैं, जिन्होंने भारत की नागरिकता ली है। उनमें से सात हजार सात सौ पाकिस्तान से थे इंडिविजुअल जिन्होंने अप्लाई किया था भारत की नागरिकता लेने के लिए, और सात सौ मतलब चार सौ बावन, फोर हंड्रेड फिफ्टी टू लोग ऐसे हैं जिनकी, जिनके पास कोई भी नागरिकता है ही नहीं, किसी भी देश की नहीं है, स्टेटलेस है, कोई किसी भी देश की नागरिकता नहीं है। और सेम पीरियड में 4177 लोगों को इंडिया ने भारत की नागरिकता दी है डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से। टोटल इंडिया के जो नेशनल हैं जो फॉरेन कंट्री में रहते हैं, विदेश में, लगभग एक करोड़ तैंतीस लाख तिरासी हजार सात सौ अठारह इंडिविजुअल रहते हैं बाहर। जब citizenship अमेंडमेंट एक्ट आया था 2019 का, इसके अंदर मिनिस्ट्री, जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स हैं, इसमें पर्सन कवर्ड होते हैं। जब वो ये रूल्स नोटिफाई कर दिए गए, इसके अंदर लोग कवर्ड होते हैं citizenship लेने के लिए। और देखो गवर्नमेंट ने ऐसा कोई भी डिसीजन अभी नहीं लिया है कि जो एनआरसी है पूरे नेशनल लेवल के लिए तैयार किया जाए। National register of Indian citizen है जो एनआरसी, ये सिर्फ असम के लिए तैयार किया जाता है कि असम में जो सिटीजन है उनका डेटा तैयार किया जाता है। सिर्फ एक बार किया था 1951 में पूरे नेशनल लेवल पे एनआरसी, यानी कि जितने भी सिटीजन है इस रजिस्टर में रजिस्टर होते हैं, national register of Indian citizen में। नेक्स्ट टॉपिक है delay in army's offloading model. यह प्रीलिम्स के लिए बस इंपॉर्टेंट है। देखो जो आर्मी का बेस वर्कशॉप है, आर्मी का बेस वर्कशॉप का मतलब आर्मी के जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर है, वीपन्स हैं, हथियार हैं, गाड़ियां जो आर्मी के पास व्हीकल हैं, जो कोई भी भाई साहब कार या कोई ट्रक या कोई लॉरी, जो भी कोई व्हीकल है, उसका मॉडर्नाइजेशन करना। इसके मॉडर्नाइजेशन में यानी कि आधुनिकीकरण, नई नई टेक्नोलॉजी वाले व्हीकल हों, वीपन्स हो, हथियार हों, इनमें डिले हो रहा है भाई साहब इसमें इंप्लीमेंट करने में, क्योंकि ये इंप्लीमेंट हो रहा था GOCO Model से। ये GOCO Model क्या है, इस न्यूज का बढ़ने का बस हमारा यही कारण है। Government owned contractor operated GOCO model, full form है इसकी, गवर्नमेंट ओन्ड कॉन्ट्रैक्टर ऑपरेटेड। इसमें डिले हो रहा है। दिसंबर 2019 में इसका इंप्लीमेंटेशन लैप्स्ड हो गया था। ये कैग ने अपनी रिपोर्ट में बताया है, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ने रिपोर्ट तैयार की है, ये पार्लियामेंट में रखी है। ये जो GOCO Model है ये क्या होता है, देखो इसमें जो भी संपत्ति है, जैसे आर्मी का इंफ्रास्ट्रक्चर है, कोई बिल्डिंग है आर्मी का, कोई भी मान लो कैंप है या कोई व्हीकल है, वीपन्स है, सब ये गवर्नमेंट ही ओन्ड करती है, मतलब मालिक है सरकार, लेकिन ऑपरेट करते हैं प्राइवेट इंडस्ट्रीज। कोई प्राइवेट कंपनी को दे दिया, वो भाई साहब एडमिनिस्ट्रेशन संभाल रही है, देख रही है, इसका रिपेयर वर्क ये देखना, ये कहाँ पे क्या कमी है वो पूरी करना, ये सब ऑपरेट करती है प्राइवेट कंपनी, प्राइवेट इंडस्ट्रीज, लेकिन मालिक कौन है, गवर्नमेंट। यही है GOCO Model. ये GOCO Model के अंदर प्राइवेट कंपनीज को इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत नहीं है, कोई भी पैसा नहीं लगाती, ना मशीनरी पे, ना लैंड पे, ना कोई और सपोर्ट सिस्टम, सारा पैसा लगाएगी गवर्नमेंट। देखभाल कौन करेगा, प्राइवेट इंडिविजुअल। एक तरह से नौकरी होगी ये।
GOCO Model है जो, इसकी रिकमेंडेशन यानी कि सिफारिश किसने दी थी कि ऐसे मॉडल के द्वारा हमें आर्मी को मॉडर्नाइज करना चाहिए। एक कमेटी बैठी थी, ये लेफ्टिनेंट जनरल है डीबी सकेतकर कमेटी। इस कमेटी ने ये कहा था कि ये GOCO Model लाना चाहिए आर्मी के बेस वर्कशॉप को मॉडर्नाइज करने के लिए, और इसमें सारे वीपन्स की छानबीन, रिपेयर करना, व्हीकल्स हो या फिर कोई इक्विपमेंट हो आर्मी का, सब इसमें कवर होते हैं। इसका इंप्लीमेंटेशन देखो, जो GOCO Model का इंप्लीमेंटेशन है इसमें कुछ रिस्क भी है और चैलेंज भी, भी है। रिस्क और चैलेंजेस हैं। ये कुछ रिपोर्ट है इसमें कि 1077 जो अफेक्टेड सिविलियन मैन पावर में से 385 ये स्टेशन और स्टैटिक वर्कशॉप हैं ऐसी जो भी खाली पड़े हुए हैं ऐसे सिविलियन मैन पावर। और इसमें देखो ऑडिट जो रिकमेंड करता है कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है वो स्ट्रेटजी बनाती है कि इस रिस्क को कैसे मिटिगेट किया जाए, कैसे कम किया जाए, ताकि इस मॉडल के जरिए आर्मी को मॉडर्नाइज किया जा सके। तो बस इसमें यही है मेन काम था इसमें जानने का GOCO Model का। नेक्स्ट है National Edible Oil Mission-Oil Palm। ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर 2 और जीएस पेपर 3 के लिए इंपॉर्टेंट है मेनली। जीएस पेपर 3 या जीएस पेपर 1 में भी आता है भाई साहब एग्रीकल्चर, उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। 2020-21 के दौरान इंडिया ने एक सौ तैंतीस पॉइंट पाँच, one hundred thirty three point five lakh ton edible oil import किया है। हमने दूसरे देशों से खरीदा है, इंपोर्ट किया है, आयात किया है। एडिबल ऑयल का मतलब है खाने वाला तेल, सब आते हैं इसमें, जैसे मस्टर्ड ऑयल हो गया, सरसों का तेल, ग्राउंड नट ऑयल हो गया, मूंगफली का तेल, या आपका सेसामल, सेसामम ऑयल हो गया, तिल का तेल, या आपका कोई और तेल, पाम तेल हो गया, पाम तेल, ताड़ का तेल। जितने भी एडिबल ऑयल हमने मंगाए दूसरे देश में, उसमें सबसे ज़्यादा ये पाम ऑयल ही मंगाया हमने। 56% टोटल का 56% ये मंगाया है। गवर्नमेंट ने National Mission on Edible Oil चलाया, ऑयल पाम, किस लिए? ताकि हमारी कंट्री में एडिबल ऑयल का प्रोडक्शन बढ़ सके, इंक्रीज हो सके, अपने देश में ही हम पैदा कर सकें। तो ये पाम ऑयल के लिए चलाया ये वाला मिशन, और एडिबल ऑयल के भी चला रखा है, ये स्पेशली पाम ऑयल के लिए चलाया। इसका टारगेट यही है कि एडिबल ऑयल का ऑगमेंट करना, इंक्रीज करना, और क्रूड ऑयल जो पाम ऑयल प्रोडक्शन है इंक्रीज करके इंपोर्ट बर्डन को रिड्यूस करना, हमारा, हमारा जो इंपोर्ट बर्डन है आयात करते हैं उसका बोझ कम करना। टारगेट यही है कि ऑयल प्रोडक्शन में, एडिबल ऑयल प्रोडक्शन में इंडिया को सेल्फ सफिशिएंट बनाना, आत्मनिर्भर बनाना। इसका टारगेट ये है कि जो हमारी इंपोर्ट डिपेंडेंसी है, इंपोर्ट डिपेंडेंसी है, आत्म जो आयात निर्भरता है सरकार की, हमारे इंडिया की, वो 60% से 45% तक लेके आनी है 2024-25 तक। डोमेस्टिक प्रोडक्शन बढ़ाना है। अभी हमारा जो प्रोडक्शन है एडिबल ऑयल का, जो हम उत्पाद करते हैं अपने देश में उगाते हैं, वो 10.5 मिलियन टन है।
इसको बढ़ा के 80 मिलियन टन करना है, यानी कि 70 परसेंट ग्रोथ का टारगेट है। जो फार्मर है उनको टेक्नोलॉजी देनी है और क्वालिटी सीड प्रोवाइड करने हैं और फाइनेंशियल उनकी सपोर्ट करनी है। इसके साथ साथ जो पाम ऑयल का प्रोडक्शन भी हमें बढ़ाना है, ट्रेडिशनल ऑयल सीड क्रॉप का भी कल्टीवेशन करना है। ये है भाई साहब पाम का ट्री, ये जो लगे हुए इसमें फ्रूट, इससे ऑयल निकाला जाता तेल। ये जो चलाया अभी जो हमारा नॉर्थ ईस्ट का इलाका है अरुणाचल प्रदेश और अंडमान एंड निकोबार, वहाँ पे मेनली फोकस है। वहाँ पे सूटेबल मिट्टी भी है, सॉइल भी है और इन्वायरमेंट भी सूटेबल है, उपयुक्त है उगाने के लिए इस पाम ट्री को, तो वहाँ पे फोकस किया जा रहा है। इस स्कीम के अंदर देखो जो इस स्कीम को इंप्लीमेंट किया जा रहा है, इसकी जरूरत क्या है इंप्लीमेंट करने की, क्योंकि इंडिया देखो पूरे वर्ल्ड में सबसे लार्जेस्ट कंज्यूमर है वेजिटेबल ऑयल का। सबसे ज़्यादा जो हम तेल खाते हैं ना इंडिया में खाते हैं लोग सबसे ज़्यादा, उसमें भी सबसे ज़्यादा इंडिया पाम ऑयल इंपोर्ट करता है। टोटल वेजिटेबल ऑयल इंपोर्ट का 60 परसेंट लगभग, यानी कि 56 से 60 परसेंट लगभग। इंडिया की जो डिपेंडेंसी है इंपोर्ट पे, वो रिटेल ऑयल प्राइस से न्यू हाई लेवल तक चली जा रही है, क्योंकि ऑयल के प्राइस ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, इसकी वजह से इंपोर्ट बिल भी बढ़ता जा रहा है इंडिया का। 94.1 परसेंट पाम ऑयल है जो हम फूड प्रोडक्ट में यूज करते हैं, कुकिंग में यूज करते हैं। इसे इंडिया एडिबल ऑयल को, जो एडिबल ऑयल है, खाने योग्य तेल, कुकिंग के लिए ज़्यादा यूज करता है। टॉप कंज्यूमर अगर वर्ल्ड में देखें सबसे ज़्यादा इंडिया है, सबसे ज़्यादा तेल इंडिया में खाते हैं, फिर चाइना, फिर यूरोपियन यूनियन। 2021-22 में टोटल दस हज़ार चार सौ बाईस पॉइंट सिक्स नाइन लाख इतना वेरियस स्टेट को एनुअल एक्शन प्लान अप्रूव किया है इंडिया ने कि इतनी सपोर्ट देगी स्टेट को ताकि ऑयल पाम प्रोडक्शन बढ़ाया जा सके हमारे इंडिया में। नेक्स्ट टॉपिक है information management and analysis centre. ये प्रीलिम्स के लिए और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर डिजास्टर मैनेजमेंट का टॉपिक आए तो उसमें इंडिया ने, गवर्नमेंट ने क्या क्या स्टेप लिए, एक आप ये भी लिखे आओगे एक लाइन में कि ये इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट Analysis Centre बनाया इंडिया ने। ये नोडल एजेंसी है मैरीटाइम डेटा फ्यूजन के लिए। मैरीटाइम का मतलब ओशन में, समुद्र में जो भी कोई आपत्ति आ रही है, डिजास्टर आ रहा है, क्राइसिस आ रहा है, कुछ भी इंफॉर्मेशन है, वो सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है। इसको बनाने का 26/11 का जो मुंबई टेरर अटैक हुआ था 2008 में, उसके बाद इंडियन गवर्नमेंट ने यह फैसला लिया था। डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है जिसके चेयरमैन होते हैं minister defence, defence minister, minister of defence, उन्होंने यह अप्रूवल दी थी 2012 में। फिर इसे ऑपरेशन कर दिया था 2014 में, यानी कि बन के तैयार हो गया था, इफेक्टिव हो गया था। इसका जो हेडक्वार्टर है गुरुग्राम में, हरियाणा का जो एक डिस्ट्रिक्ट है गुरुग्राम, वहां पे है। और जो ये नोडल सेंटर है किसका, national command control communication and intelligence system, इसका नोडल सेंटर है ये जो IMAC है।
और देखो जितने भी आसपास के ये इंडिया के आसपास जो है नेशन, ये जितने भी नेशन है उनके साथ कोऑर्डिनेट करता है, सारी इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करके गुरु गुरु गुरुग्राम में फिर ये सारे आसपास के लोगों को मतलब कंट्रीज को देता है कि कहीं पे साइक्लोन आ रहा है, कहीं पे मान लो अर्थक्वेक आ रहा है, कहीं पे वॉल्केनो आ रहा है, तो सारी इन्फॉर्मेशन पे प्रोवाइड करता है एक दूसरी कंट्री के साथ फ्यूजन करके। नेक्स्ट टॉपिक है power scheme for women scientist. ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर वन टू थ्री सबके लिए इंपॉर्टेंट है। ये क्या है पावर स्कीम? पावर का मतलब है promoting opportunities for women in explo exploratory research. देखो जो साइंस में वुमन का कंट्रीब्यूशन है बहुत ही कम है, तो साइंस में वुमन का कंट्रीब्यूशन बढ़ाना इसका मेन टारगेट है स्कीम का। यानी कि जो science and engineering research centre में डिस्पैरिटी है, जेंडर डिस्पैरिटी, यानी कि लिंग का भेदभाव, यानी कि जो मेल हैं, लड़के हैं, वो ज़्यादा करते हैं साइंस और इंजीनियरिंग और लड़कियां कम, तो इस भेदभाव को मिटाना है, यानी कि प्रमोट करना ज़्यादा से ज़्यादा वुमन, महिलाएं, girl research and development laboratory में आए, साइंस इंजीनियरिंग रिसर्च में आए। ये लॉन्च किसने किया है? Ministry of science and technology के अंदर department of science and technology है, इसके अंदर ये बोर्ड है science and engineering research board, इसने लॉन्च किया है। ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, सांविधिक संस्था है, ये बोर्ड एक्ट बना के, कानून बना के इसको बनाया गया था। इसके अंदर दो कंपोनेंट है, पहला है सर्व पावर फेलोशिप और एक है serve power research grant. Next topic है Mount Girnar. ये एक पहाड़ी है, गुजरात की जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट है, वहां पे ये लोकेटेड है, स्थित है, अभी रिसेंटली न्यूज में है। ये है Mount Girnar. ये फेमस इसलिए भी है, इस पहाड़ी पे जो भगवान दत्तात्रेय थे, लॉर्ड दत्तात्रेय, इन्होंने यहाँ पे पश्चाताप किया था। पिनेंस का मतलब है पश्चाताप। और यहाँ पे जो जैनिज्म रिलीजन है, जैन धर्म के जो ट्वेंटी सेकेंड तीर्थंकर हैं, देखो टोटल जैन धर्म में ट्वेंटी फोर तीर्थंकर है, ट्वेंटी फोर्थ नंबर के महावीर जैन हैं, और ये ट्वेंटी सेकेंड नंबर के जो तीर्थंकर थे लॉर्ड नमीनाथ, यहाँ पे उन्होंने निर्वाण अटेन किया था। निर्वाण अटेन करने का मतलब यहाँ पे उनकी डेथ हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट टॉपिक है, ये देखो प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है बस। नेक्स्ट है J and K Roshni act. ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है। ये जम्मू कश्मीर का रोशनी एक्ट था, जब जम्मू कश्मीर कभी राज्य हुआ करता था, स्पेशल स्टेट का दर्जा था, लेकिन आप सबको पता है पांच अगस्त 2019 को इसको स्पेशल स्टेटस का दर्जा हटा दिया गया, तो अब ये यूनियन टेरिटरी है। तो ये एक्ट था क्या और अभी न्यूज में क्यों है? क्योंकि इस एक्ट को देखो रिपील कर दिया, और इस एक्ट को रिपील करने के बाद जब हाई कोर्ट ने इसको स्टक डाउन किया, स्टक डाउन का मतलब कैंसिल कर दिया था, तो जम्मू कश्मीर की जो अभी गवर्नमेंट है उसने इसकी जो लैंड ग्रांट दी गई थी इस एक्ट के अंदर, बहुत सारे लोगों को इसमें इस एक्ट के अंदर फ्री में ज़मीन दे दी थी, तो उस ज़मीन को वापस लिया जा रहा है, सरकार की ज़मीन थी वो। ये एलिगेशन लगे थे वहाँ पे जम्मू कश्मीर सरकार पे कि उसने इस एक्ट के अंतर्गत बहुत सारे लोगों को ज़मीन दी थी, जो अब इस एक्ट को रद्द कर दिया तो वो भी ज़मीन भी नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दी जाएगी इस एक्ट के साथ। नल एंड वॉइड मतलब कैंसल, रद्द कर दी जाएगी, नल एंड वॉइड। एक नवंबर 2020 से यूनियन टेरिटरी एडमिनिस्ट्रेशन ने इस जो लैंड ट्रांसफर की थी लोगों को इस एक्ट के अंतर्गत, वो सब कैंसिल कर दी। तो Roshni Act में और क्या-क्या प्रोविजन थी, 2001 में इसको बनाया गया, इनएक्ट का मतलब बनाया गया, और इसमें जो अनऑथराइज्ड लैंड थी, ऐसी लैंड जो अनऑथराइज थी उसको रेगुलराइज करने का इसमें टारगेट था। मतलब टारगेट इसका ये था कि जो लैंड खाली पड़ी हुई है गवर्नमेंट की, जो अनऑथराइज्ड है, उसको लोगों को देंगे, ट्रांसफर करेंगे लोगों को, यानी कि राइट देंगे किसको, कोई भी ऑक्यूपेंट उसको देंगे और वो पैसा देगा गवर्नमेंट को। कॉस्ट इस पे लेंगे, गवर्नमेंट रिवेन्यू जनरेट करेगी और जो भी इससे पैसा आएगा सरकार के पास, जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट के पास, वो सारा पैसा हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट में लगा देंगे, यानी कि बिजली बनाने के लिए लगाएंगे। और इसीलिए इसका नाम रखा था Roshni Act, यानी कि बिजली बनेगी, रोशनी आएगी, प्रकाश होगा। तो इसमें यह था कि जो टारगेट ये रखा था कि पैसा आएगा तो ये हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट लगाएंगे, लेकिन भाई साहब जमीन ना इसमें ऐसी बांटी गई है फ्री में, किसी किसी को हंड्रेड रुपीज पर कैनाल रुपए लिया सिर्फ बस, और उसे डॉक्यूमेंटेशन का पैसा लिया बस और दे दी जमीन, मुफ्त में जमीन दे दी लोगों को। तो ये 2009 में देखो ये स्क्रैप्ड कर दिया, क्योंकि 2009 में स्क्रैप्ड का मतलब है कैंसिल कर दिया ये एक्ट, इसलिए क्योंकि स्टेट का विजिलेंस ऑर्गेनाइजेशन है उसने एफआईआर दर्ज की लोगों के खिलाफ, उसने कहा कि इसमें धोखाधड़ी हुई है और क्रिमिनल चार्जेस लगाए, कॉन्स्पिरेसी षड्यंत्र रचा है लोगों ने और फ्री में ज़मीन बांटी गई है। कैग ने रिपोर्ट दी थी 2014 में, उसने भी कहा था कि जो गवर्नमेंट का टारगेट था वो था पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए इकट्ठा करेंगे ज़मीन लोगों को देके, लोगों से पैसा लेके, लेकिन पैसे इकट्ठे कितने किए, केवल 76 करोड़। अब ये लैंड जो ट्रांसफर की गई 2007 से लेके 2013 के बीच में, तो जो पर्पस था 25,000 करोड़ कलेक्ट करने का वो तो भाई साहब डिफीट हो गया, क्योंकि अब हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट कहाँ से चलाएंगे। तो इसी को फिक्स करने के लिए जो आर्बिट्रेरी रिडक्शन किया था प्राइसेस में, तो इसको जो पॉलिटिशियन को बेनिफिट हुआ था इससे, क्योंकि पॉलिटिशियन ने अपने लिए पैसा यूज किया, गवर्नमेंट के खाते में नहीं आया, तो इसलिए इस रद्द करके इस एक्ट को वो जमीन वापस ली जाएगी लोगों से। नेक्स्ट है central bank digital currency, GS paper two और प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है ये, अभी न्यूज में इसलिए है। आरबीआई ये प्रपोजल रखा है कि हम CBDC यानी कि central bank digital currency implement करेंगे फेज्ड मैनर में और पायलट मैनर में। पायलट का मतलब पहले छोटे लेवल पे इस ईयर के एंड तक छोटे लेवल पे लागू करेंगे और फिर अगर वो सही से इंप्लीमेंट हुई लागू तो पूरे देश में लागू कर देंगे। ये फाइनेंशियल एडवाइजरी सर्विसेज हैं जो ये फोर मेजर केसेस में यूज होगी, यानी कि जो डिजिटल करेंसी है ना, जैसे crypto currency, hidden currency, digital currency, जैसे बिटकॉइन होती है, ये डिजिटल करेंसी क्या है जानेंगे क्या होती है। तो ये डिजिटल करेंसी कहाँ कहाँ पे यूज होगी। एक तो fit for purpose money use for social benefit. Social benefit के लिए कैसे, देखो डायरेक्टली लोगों के अकाउंट में पैसा भेजना है तो इस पे दिया जा सकता है डिजिटल करेंसी में। नेक्स्ट है कि ये क्रॉस बॉर्डर रेमिटांस पेमेंट के लिए भी हो सकती है। रेमिटांस का मतलब है जैसे हमारे देश में आके कोई दूसरे देश का बंदा रह रहा है और अपने देश के जहां उसके रिश्तेदार रहते हैं उनको वापस पैसा भेजता है, तो वो पैसा क्या है, रेमिटांस है। या मान लो हमारे देश से कोई पर्सन गया और अमेरिका में रहता है या कनाडा में रहता है, तो हमारे देश में पैसा भेज रहा है, तो वो पैसा क्या है, रेमिटांस है। पैसा भेज रहा है, कोई कुछ भी चीज़ भेज रहा है, सब रेमिटांस में आता है। तो इसमें क्या है, डिजिटल करेंसी को रेमिटांस के लिए पेमेंट करने के लिए यूज कर सकते हैं। जैसे हमारे देश में किसी और देश का नागरिक रहता है तो उसे जो रकम भेजी जा रही है तो डिजिटल करेंसी में भेजी जा सकती है। नेक्स्ट है पेमेंट इंस्ट्रूमेंट की तरह यूज किया जा सकता है पेमेंट ट्रांजैक्शन के लिए, ऑफलाइन पेमेंट के लिए, यानी कि इंटरनेट की जरूरत भी नहीं होगी, बिना इंटरनेट के भी पेमेंट की जा सकेगी। और जो एमएसएमई है उसकी लेंडिंग के लिए, जैसे उसे उधार देना हो, कर्ज देना हो, माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेज, छोटे लघु उद्योग हैं, छोटी कंपनियां हैं, उनको आसानी से दिया जा सकेगा इस डिजिटल करेंसी से। तो अभी नीड क्या है, जरूरत क्या है डिजिटल करेंसी की। देखो ऑफिशियल डिजिटल करेंसी है, ये करेंसी मैनेजमेंट का जो खर्चा आता है, रियल टाइम पेमेंट का जो खर्चा आता है इंटर बैंक सेटलमेंट के बिना, उसको ये रिड्यूस कर देगी जो खर्चा आता है। जो करेंसी टू जीडीपी रेशो है, करेंसी टू जीडीपी रेशो का मतलब है जीडीपी, जैसे ये हमारी देश में कितनी करेंसी है उसको डिवाइड कर दें हमारी जीडीपी से, तो ये आ जाएगा करेंसी टू जीडीपी रेशो। तो ये ज़्यादा है क्योंकि करेंसी बहुत ज़्यादा है हमारे यहाँ। नोट को प्रिंट करने का जो खर्चा आता है, कॉस्ट आती है, फिर उसे एक जगह से दूसरे जगह पे भेजने का जो खर्चा आता है, भाई साहब गाड़ी में भेजेंगे उसे, एटीएम में जमा करेंगे, स्टोर करके रखेंगे, पेपर करेंसी को किसी बिल्डिंग में स्टोर करके रखेंगे, तो ये जो खर्चा आता है ना, ये खर्चा बचेगा क्योंकि डिजिटल करेंसी किस पे रहेगी, कंप्यूटर में, मोबाइल में, इंटरनेट पे रहेगी डिजिटल करेंसी। कोई ऐसे बिल्डिंग बनाने की जरूरत नहीं है, पेपर की जरूरत नहीं पड़ेगी, कॉस्ट जो आती है प्रिंटिंग में वो कम होगी। जो इंटर बैंक सेटलमेंट, एक बैंक से दूसरे बैंक में सेटलमेंट करने की जो खर्चा आता है, ये लाइबिलिटी सारी सेंट्रल बैंक की आ जाएगी। नेक्स्ट, अब ये जो नेशनल डिजिटल करेंसी है या CBDC, central bank digital currency, ये क्या है? देखो ये डिजिटल करेंसी है, मतलब डिजिटल फॉर्म में रहेगी। जैसे आपके पेटीएम में मान लो पॉइंट रहते हैं, जैसे आपने पेटीएम से कुछ खरीदा, अमेजन से खरीदा, पेटीएम से पे, पेमेंट की, तो आपके पॉइंट इकट्ठा हो जाते हैं। ऐसे ये डिजिटल करेंसी होगी, यानी कि फिएट करेंसी की तरह। फिएट करेंसी की तरह, फिएट का मतलब है जब किसी कंट्री का सेंट्रल बैंक, जैसे हमारा सेंट्रल बैंक कौन है, RBI, reserve bank of India, guarantee दे, उसके गवर्नर गारंटी दे कि मैं जो भी धारक है उसको इतने पैसे देने का वचन देता हूं। जैसे आपके पास दस रुपए का, बीस रुपए का, पचास का नोट होगा, उस पर लिखा होगा कि I promise to pay the customer the value of print, value of this note, मतलब जो भी इसमें प्रिंटेड हुई है ना, वो धारक को अदा करने का वचन देता है, ये लिखा हुआ होता है उस नोट पे, यानी कि I will pay the amount printed on this note, ये ऐसा कुछ लिखा होता है। आप देखना अपने नोट पे, जो भी 50 का, 100 का या 500 का जो भी आपके पास नोट होगा, तो इसका मतलब ये है जितनी भी उसकी राशि है वो कौन देगी, सेंट्रल बैंक उसकी जितनी वैल्यू है, जितनी नोट पे छपी हुई है 100 रुपए की या 20 रुपए की, वो आरबीआई उसकी गारंटी देती है। तो इसलिए वो है फिएट करेंसी। तो अब डिजिटल करेंसी भी कैसी हो जाएंगी, फिएट करेंसी हो जाएंगी। तो जो करेंसी प्रिंट करनी होती है उसे प्रिंट करने के बजाय अब ये प्रिंट नहीं करनी पड़ेंगी, इलेक्ट्रॉनिक टोकन की तरह हो जाएंगे। और ये भी इसी तरह हो जाएगी जैसे उस पे जो नोट पे लिखा होता है कि I promise to pay the bearer the sum of the one hundred rupees, सौ रुपये के नोट पे, यानी कि मैं धारक को एक सौ रुपये अदा करने का वचन देता हूं। ऐसा ही इन पे हो जाएगा कि अब ये आरबीआई गारंटी दे देगी इनकी। तो गवर्नमेंट की फुल फेथ और फुल क्रेडिट गवर्नमेंट का होगा इस पे। इसकी रिकमेंडेशन कि सेंट्रल जो बैंक डिजिटल करेंसी होनी चाहिए, इसकी रिकमेंडेशन दी थी 2019 में सुभाष चंद्र गर्ग कमेटी ने, सिफारिश की थी। इसने कहा था जितने भी क्रिप्टो करेंसी यानी कि हिडन करेंसी, डिजिटल करेंसी हमारे देश में चल रही हैं, सबको बैन करो, और जो भी इस पे ट्रांजैक्शन करे डिजिटल करेंसी में उस पर एक से दस साल की उससे सजा दो, और जितना भी लॉस हुआ है डिजिटल करेंसी में ट्रांजैक्शन करने से उसका तीन गुना ज़्यादा उस पर पेनल्टी लगाओ। लेकिन जो गवर्नमेंट है यानी कि सेंट्रल बैंक है, हमारा आरबीआई है, वो कोई डिजिटल करेंसी चला सकता है हमारे इंडिया के लिए, जो गवर्नमेंट अप्रूव हो, आरबीआई अप्रूव हो, अप्रूव्ड हो। तो लेकिन डिजिटल करेंसी चलाने के लिए कुछ चैलेंजेज आते हैं, चुनौतियां, वो क्या क्या है। देखो सबसे बड़ा तो साइबर सिक्योरिटी थ्रेट, आप सबको पता पेटीएम से भी लोगों के पैसे चुरा लिए जाते हैं साइबर अटैक करके, हैक कर लिया जाता है अकाउंट, तो ये साइबर थ्रेट है एक तो सबसे बड़ी परेशानी। दूसरा, लोगों में अभी क्या है, पॉपुलेशन में डिजिटल लिटरेसी का अभाव है, यानी कि लोगों को भाई साहब चलाना नहीं आता, पेटीएम ही चलाना नहीं आता, तो ये डिजिटल डिजिटल करेंसी में कैसे पेमेंट की जाएगी, ये लोगों को सिखाना, ये अभी कमी है। दूसरा है जो डिजिटल करेंसी का जब इंट्रोडक्शन होगा तो इसमें देखो रेगुलेशन कैसे की जाएगा, इसका इन्वेस्टमेंट को कैसे टैकल किया जाएगा, कैसे ट्रैक किया जाएगा, कैसे परचेज किया जाएगा और इंडिविजुअल पर टैक्स कैसे लगाया जाएगा, ये भी एक बड़ा चैलेंज है। दूसरा है प्राइवेसी के लिए थ्रेट यानी कि निजता, क्योंकि देखो डिजिटल करेंसी में ट्रांजैक्शन के लिए कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी पड़ेगी, तो ये प्राइवेसी के लिए भी थ्रेट है। नेक्स्ट टॉपिक है ACROSS scheme, ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है। Cabinet committee on economic affair, इसके हेड जो होते हैं चेयरमैन, वो खुद प्राइम मिनिस्टर होते हैं। इसको अभी अप्रूवल दिया ACROSS scheme को। ACROSS का मतलब है atmosphere and climate research modelling observing system and service. ये ACROSS scheme अगले पांच साल के लिए कंटिन्यू होगी। इसमें क्या है, वेदर फोरकास्टिंग के लिए ये जो भी मान लो डिजास्टर की जो आपदा आती है, संकट आता है, जैसे साइक्लोन आ गया, चक्रवात, बहुत भारी वर्षा हो गई या हीट वेव्स आ गई, भाई सब लू चल रही है बहुत ज़्यादा, उनसे लोग मारे जा रहे हैं, थंडर स्टॉर्म आ गया कहीं पे, अचानक से बिजली पड़ गई, बारिश हो रही है, या एक्सेसिव रेनफॉल, भारी वर्षा, ये जो आपदा संकट आते हैं इसके टाइम में वेदर की फोरकास्टिंग करना, पहले से भविष्यवाणी करना कि ये साइक्लोन आने वाला है या अर्थक्वेक आने वाला है या हीट वेव्स आने वाली है, थंडर स्टॉर्म आने वाला है, भारी वर्षा आने वाली है, इसकी वजह से लोगों को बचाया जा सकेगा। यानी कि लोगों के पास एक तरह से अपॉर्चुनिटी होगी, लोगों को देखो रोजगार भी मिलेगा, इसमें बेनिफिट भी होगा, नए मतलब कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी लोगों में, और जो भी इंफॉर्मेशन है ये सारी साइंटिफिक और टेक्निकल टैलेंट ये यूज किया जा सकेगा इसके लिए। तो ACROSS scheme है जो ministry of earth and science की है, ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस की है ये स्कीम, ये इसे इंप्लीमेंट करेगी। इसमें जो भी क्लाइमेट सर्विस, वेदर सर्विस का जो भी डेटा है वो वार्निंग दी जाएगी, इसमें चेतावनी दी जाएगी आसपास के एरिया में जहाँ पे भी साइक्लोन, थंडरस्टॉर्म, हीट वेव या स्टॉर्म सर्ज आने वाला है। इसमें और भी कई सारी नाइन सब स्कीम है जो इंक्लूड की गई हैं ACROSS scheme में। इसका implementation ministry of earth science के साथ साथ ये कुछ डिपार्टमेंट हैं जो इसमें कंट्रीब्यूट करेंगे, कोलेबरेट करेंगे, एक साथ सहयोग करेंगे मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के साथ। India meteorological department, Indian institute of tropical meteorology, Indian centre for medium range weather forecasting और ये INCOIS, Indian national centre for ocean information service, ये मिलके सारे इसको इम्प्लीमेंट करेंगे ताकि जो आसपास ये जितना भी साइक्लोन वगैरह से या हैवी बारिश आ जाती है या लू आ जाती है भाई साहब, हीट वेव्स, इनकी वजह से लोगों को नुकसान होता है इन एरियाज में, वो बचाया जा सके, रिड्यूस किया जा सके जो भी नुकसान होता है। तो आज के टॉपिक इतने ही थे बस।